तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे इंस्टेंट सी pastry. अगर बच्चे जिद करें तो ये pastry बनाकर उनका आप मन जीत सकते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पर थोड़ी सी व्हिपिंग क्रीम ली हुई है और बीटर की हेल्प से इसे अच्छे से हम लोग बीट करेंगे। मतलब कि आपको तीन से चार मिनट लगेंगे। सर्दी का मौसम है, बहुत ही अच्छे से ये बीट हो जाएगी दोस्तों। और जितनी ये क्रीम हमने ली हुई है वो जस्ट अपने जितना मैंने लिया हुआ है उससे ज़्यादा हो जाएगा, मतलब उसका वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा फूल के। इसे तब तक हम ये चलाएँगे जब तक कि ये हम इसको बीटर को बंद करेंगे और इसको उठा के देखेंगे। अगर ये नीचे नहीं गिर रही है क्रीम तो मतलब ये परफेक्ट स्टेज है, अभी हमें बंद कर देनी चाहिए। ये देखिए ये कितना अच्छे से थिक हो रही है, तो इसे अच्छे से हम लोग बीट कर लेते हैं दोस्तों। इसके बाद में यहाँ पर मैंने एक ये चॉकलेट सिरप लिया हुआ है, ठीक है। और इसके बाद में थोड़ी सी मैंने यहाँ पर क्रीम निकाल ली हुई थी और उसमें ये चॉकलेट सिरप अच्छे से मिक्स करेंगे तो जो हमारी क्रीम होगी उसका जो फ्लेवर आएगा वो चॉकलेट वाला फ्लेवर आएगा। ये देखिए ये अच्छे से हम लोग इसे मिक्स करेंगे, थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा और फ्लेवर भी चेंज हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर हम शुगर सिरप नहीं यूज़ करेंगे, हमने यहाँ पर दूध लिया हुआ है, इसमें मैंने थोड़ा सा कोको पाउडर यूज़ किया हुआ है, डार्क कोको पाउडर है, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से हमने मिक्स किया है, सारा सा ये बिल्कुल एब्जॉर्ब हो गया है। अभी मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जो हमारी प्लेट थी उसमें थोड़ा सा मैंने यहाँ पर क्रीम लगाया हुआ है, व्हिपिंग क्रीम लगाई हुई है और ब्रेड को सेट किया है। मैंने यहाँ पर दो ब्राउन ब्रेड लिए हुए हैं। ब्राउन ब्रेड बहुत ही हेल्दी होते हैं दोस्तों, तो ब्राउन ब्रेड से हम बनाएंगे। इस पे हम यहाँ पर इसको अच्छे से ब्रेड को गीला करेंगे। यहाँ पर मैंने शुगर सिरप की जगह जो दूध लिया हुआ था उससे अच्छे से गीला करेंगे, ये अच्छे से एब्जॉर्व कर लेगा। इसके बाद में हम यहाँ पर क्रीम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे, चारों तरफ से क्रीम अप्लाई करेंगे। जितना आप ये दूध ऐड करेंगे ना उतनी ही हमारी जो pastry होगी दोस्तों वो बिल्कुल सॉफ्ट बनेगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने अच्छे से क्रीम अप्लाई की हुई है। जैसे ही क्रीम अप्लाई करेंगे फिर थोड़ा सा इसमें चॉकलेट सिरप ऐड करेंगे, फिर उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ऐसे हम लोग इस पूरे जो हमारा प्रोसीजर है इसको हम लोग दो से तीन बार इसको अच्छे से हम लोग करेंगे। मतलब तीन लेयर हमें बनानी है तो सेम प्रोसीजर हम लोग तीन बार करेंगे। मतलब पहले ब्रेड रखेंगे, फिर उसमें उसको अच्छे से शुगर वो जो हमने दूध लिया हुआ था उससे अच्छे से गीला करेंगे, फिर उसके ऊपर व्हिपिंग क्रीम, इस तरह से हम पूरे तीन लेयर तक इसको बना के तैयार कर लेंगे दोस्तों।
तो दोस्तों ये लेयर हमारी बनके तैयार हो गई थी। अभी इसके ऊपर हम ना चॉकलेट सिरप ऐड करेंगे और चॉकलेट सिरप बहुत ढेर सारा लगाएंगे ताकि जो हमारी ब्रेड है वो अच्छे से कवर हो जाए। इसकी जगह आप डार्क चॉकलेट लीजिए, उसको कद्दूकस कीजिए और एक गर्म पानी का रखिए और उसके ऊपर वो कटोरी रखिए कांच की। तो आप इसके ऊपर डार्क चॉकलेट भी स्प्रेड कर सकते हैं, लेकिन अगर हम इंस्टेंट बना रहे हैं तो कुछ इंस्टेंट सा करना चाहिए, इसलिए यहाँ पर मैंने चॉकलेट सिरप लिया हुआ और उसे अच्छे से चारों तरफ से कवर कर दिया। देखिए कितने अच्छे से कवर कर दिया है। अभी मैंने डार्क चॉकलेट ली हुई है ना, उसको थोड़ा सा कद्दूकस कर लिया है। ये देखिए अभी इसको हम थोड़ा सा जो ब्रेड है ना उसके चारों तरफ इसको अच्छे से स्प्रेड करेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से हमने स्प्रेड कर दिया है। और जैसे ये अच्छे से स्प्रेड हो जाएगी ना, नाइफ़ की हेल्प से हम इसके four four to five pieces में हम इसे कट कर लेंगे दोस्तों।
अच्छे से चॉकलेट हमने स्प्रेड कर दी है। अभी हम इसको अच्छे से चार पीसेस में दोस्तों ये हम लोग जो pastry थी ये बना के तैयार कर लेंगे। और इसके बाद में थोड़ा सा हम यहाँ पर जो व्हिपिंग क्रीम थी उससे थोड़ा सा मैंने यहाँ पर डेकोरेट किया हुआ है। और इसके ऊपर थोड़ा सा हमने जो जेम्स होते हैं मल्टी कलर्स के वो रखे हुए हैं। तो देखिए ये सुंदर सी हमने जो pastry थी ये बना के तैयार कर ली है। अगर दोस्तों आपके घर में कोई भी अचानक से गेस्ट आ रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छा डेजर्ट है। तो दोस्तों अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है सो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक यू सो मच दोस्तों।